So hey guys welcome back to the channel hope you all are doing absolutely fine. तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कहां पर अपने पैसों को इन्वेस्ट करके आप लोग 7.4% का रिटर्न पा सकते हैं। I know 7.4% बहुत ही ज्यादा रेट ऑफ रिटर्न है and I don't think so कि आज तक कोई भी बैंक आप लोगों को फिक्स्ड डिपॉजिट पर भी 7.4% का रिटर्न देता होगा। अब कहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना है उसको जानने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जाकर इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड वहीं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस ये तो सबको पता है कि आज के टाइम में इन्वेस्टमेंट करना कितना जरूरी है। अगर आप लोग फ्यूचर में फाइनेंशियल फ्रीडम चाहते हैं तो आपको आज से ही जो है इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर देना चाहिए। इन्वेस्टमेंट करने का ये मतलब नहीं है कि आपको अपने इनकम में से जो है वो पैसे बचा के घर में रखने हैं। घर में पैसे रखने को सेविंग कहते हैं। सेविंग से आपके पैसों की जो वैल्यू है वो कम हो जाती है। It's better कि आप लोग अपने पैसों को कहीं इन्वेस्ट करें जिससे कि आपको रेट ऑफ रिटर्न भी मिले। अब जैसा कि वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि आज की वीडियो में मैं आपको 7.4% का interest रेट जो है वो दिलवाने वाली हूँ। तो कहाँ पे इन्वेस्ट करना है चलिए अब बात कर लेते हैं। आप लोगों ने Post Office के बारे में तो सुना ही है एंड Post Office के काफी सारी स्कीम्स में जो लोग हैं वो अपने पैसों को जो है वो लगा भी रहे हैं, इन्वेस्ट भी कर रहे हैं एंड काफी अच्छा रिटर्न भी उन लोगों को मिल रहा है। आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ post office monthly income scheme के बारे में, यानी कि POMIS के बारे में। अब कहीं पर भी आप लोग अपने पैसों को इन्वेस्ट करते हो, सबसे पहले आपको ये तो डर होता ही है कि पता नहीं हमारा पैसा जो है हमें वापस मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अब अगर हम अपने पैसों को Post Office में डिपॉजिट करवा रहे हैं या कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं, Post Office में इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो ये तो भूल जाओ कि आपके पैसों को कुछ होगा, पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा। आपको जो है वो गवर्नमेंट की सिक्योरिटी है, गवर्नमेंट आपके पैसे जो है वो वापस दिलवाएगा। प्राइवेट बैंक्स होते हैं, कई अलग अलग स्कीम्स होती हैं, अलग अलग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं जिस पे कि डाउट भी होता है पता नहीं हमारे पैसे मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। Post Office में अगर अपने पैसों को लगा रहे हो तो बेझिझक होकर इन्वेस्ट करो, बेझिझक होकर डिपॉजिट करवाओ, because Post Office में तो आपके पैसे बिल्कुल ही सिक्योर है। Guys post office monthly investment scheme में अगर कोई इंडिविजुअल इन्वेस्ट कर रहा है तो मिनिमम वैल्यू है one thousand rupees and maximum value है नाइन लाख रुपीज आप लोग जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं। एंड वहीं अगर बात करें किसी जॉइंट की कि अगर कोई जॉइंटली इन्वेस्ट कर रहा है, डिपॉजिट कर रहा है अपने पैसों को, तो फिफ्टीन लाख रुपीज तक जो है आप लोग मैक्सिमम डिपॉजिट करा सकते हैं जॉइंट अकाउंट में। एंड लॉकिंग पीरियड यानी कि आपका मेच्योरिटी पीरियड जो है वो फाइव इयर्स का होगा। फाइव इयर्स के बाद जो भी अमाउंट आप लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं वो आपको वापस मिल जाएगा। कैपिटल प्रोटेक्शन, जैसे कि मैंने आपको अभी बोला कि Post Office में कैपिटल प्रोटेक्शन जो है वो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होता है एंड इस इन्वेस्टमेंट पे आप लोगों को 7.40 यानी कि 7.4% का आपको पर एनम का interest मिलने वाला है।
अब इस मंथली स्कीम को चलिए एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं, जिससे कि काफी सारे लोगों को क्लियर हो जाएगा कि क्या फायदा है इसमें इन्वेस्ट करने का। फॉर एग्जाम्पल let's say कि मिस्टर शर्मा ने जो है वो अपने नाइन लाख रुपीस को post office monthly investment scheme में लगाया है पांच सालों के लिए। अब रेट ऑफ interest जैसे कि मैंने आपको मेंशन किया है seven point four zero percent per annum का आपको मिलेगा। तो देखा जाए तो नाइन लाख रुपीस पर मंथली मिस्टर शर्मा को जो है वो five thousand five hundred fifty rupees का interest मिलने वाला है, जिससे कि आप लोग monthly income भी कह सकते हैं। और ये five thousand five hundred fifty rupees mister Sharma को पांच सालों तक मिलेगा जब तक लॉक इन पीरियड कंप्लीट नहीं हो जाता है। अब एक बार जैसे ही मिस्टर शर्मा का इन्वेस्टमेंट जो है वो कंप्लीट हो जाता है, लॉक इन पीरियड कंप्लीट हो जाता है, पांच साल जैसे ही इन्वेस्टमेंट के पूरे हो जाते हैं, उसके बाद मिस्टर शर्मा जो है उन पैसों को इजीली किसी भी Post Office से जो है निकलवा सकते हैं, या फिर वो उन पैसों को अपने सेविंग अकाउंट में ट्रांसफर करवा सकते हैं बाय इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस की मदद से। अब आपको ये तो समझ आ गया होगा इसको Monthly Income Scheme क्यों कहा गया, क्योंकि मंथली आप लोगों को five thousand five hundred fifty rupees का जो है वो इनकम रिसीव होने वाला है, आपके अकाउंट में आ जाएगा, आप लोग इजीली उसे विड्रॉ भी कर सकते हैं। तो गाइस ये थी आज की वीडियो जिसमें कि मैंने आपको बताया post office monthly income scheme के बारे में। At the end if you like this video don't forget to the like button and do subscribe to my channel.